Hello dosto, मैं raj और Raj Induction में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो video का टॉपिक रहेगा वो पीजन कंपनी के Induction Cooktop के ऊपर में रहेगा। दोस्तों मेरे पास एक पीजन का इंडक्शन रिपेयर होने के लिए है जिसका मॉडल नंबर है एरिस प्लस। ओके, उसमें क्या प्रॉब्लम है? उसमें प्रॉब्लम है कि 245 यानी टू two hundred forty five voltage आता है एसी इनपुट, तो उसमें Induction Cooktop E2 का एरर कोड आ रहा है। ओके, अभी दोस्तों सर्दी का मौसम चल रहा है, लगभग में क्या होता है अभी voltage थोड़ा बढ़ के ही आते हैं। लगभग मेरे, मैं अपने यहाँ बात करूँ तो मेरे यहाँ अभी 255, 250, 245 के करीब में ही होता है। मान लो कि हमको इंडक्शन यूज करना है High Voltage में भी, तो इंडक्शन के अंदर से कौन से कंपोनेंट को हम क्या करेंगे, चेंज करेंगे कि हमारा इंडक्शन जो High Voltage है 245 वोल्ट है उसमें भी हमारा इंडक्शन वर्किंग करना शुरू कर देगा। इसी टॉपिक पे है दोस्तों। इस video में आपको थ्योरिकल भी बताऊंगा, प्रैक्टिकल भी बताऊंगा। अगर इस video के आप समझ लेंगे तो कोई सा भी Induction Cooktop हो, अगर High Voltage में मान लो नहीं चल रहा है, हाई का एरर कोड आ रहा है, या दोस्तों मेटल को सेंस नहीं करता है, क्योंकि कोई कोई इंडक्शन ऐसा होता है अगर High Voltage का होता है तो उसमें एरर कोड के जगह पे मेटल नो सेंस करता है। एक क्लियर आपने ओके, ओके तो दोस्तों इसी टॉपिक पे रहेगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे क्या करता हूँ, देख सकते हैं ये पीजन कंपनी का इंडक्शन है, इसका मॉडल नंबर एरिस प्लस। अभी इसको मैं सप्लाई देता हूँ, क्लियर, मैंने इसको सप्लाई दे दिया। सप्लाई देने के बाद दोस्तों यहाँ से ऑन करूँगा और यहाँ से फंक्शन दबाऊंगा तो आप देख सकते हैं डिस्प्ले में E2 का एरर कोड आ रहा है। आप समझेंगे कि नहीं, इसमें E2 का जो प्रोटेक्शन के लिए रेजिस्टेंस लगा रहता है वो हो सकता है रेजिस्टेंस ओपन हो, माइक्रो कंट्रोल आईसी के पास इसका फीडबैक नहीं जा पा रहा हो, तो ऐसा इसमें नहीं है। हम दोस्तों अभी इनपुट इसको कितना दिए हैं voltage, आप मीटर पे फोकस करेंगे तो 243 voltage 243 दिए हैं। ओके, अब हम इसको क्या करते हैं, नॉर्मली voltage को कम करेंगे। ओके, अब कम करेंगे लगभग 200 के करीब करेंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पे गर्म होना शुरू हो जाएगा। क्लियर। अब दोस्तों आपको यहाँ पे फोकस करना है, मैंने एसी voltage को कम कर दिया। कम करने मतलब पहले 245 था, अभी मैं एक सौ चौरानवे पंचानवे के करीब ला दिया हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे कि एक सौ चौरानवे पंचानवे में इंडक्शन यहाँ पे वर्किंग कर रहा है। क्लियर, यहाँ पे देख सकते हैं वर्किंग कर रहा है। फिर से दोस्तों जैसे मैं voltage को बढ़ाऊंगा, यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने voltage को बढ़ाया, जैसे 241 किया, फिर से मेरा यहाँ पे E2 का एरर कोड आ गया। ओके, तो अब हम इसका क्या करेंगे, पहले इसका थ्योरिकल को समझ लेते हैं ड्राइंग के माध्यम से। ड्राइंग डिजिटल में रहेगा, आपको कंफ्यूज भी नहीं होगा। उसके बाद इसका प्रैक्टिकल करेंगे। क्लियर, तो आपको थ्योरी को यहाँ पे समझना है ड्राइंग के माध्यम से। सबसे पहले हम इसको इनपुट कर रहे हैं 243 voltage. क्लियर, ये एसी voltage है दोस्तों, 200 कितना कर रहे हैं दोस्तों, 43 या 245 जो भी है। एसी voltage को यहाँ पे इनपुट किए, यहाँ पे I N चार हज़ार सात डायोड लग गया दो, जो क्या किया एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दिया। ओके, यानी रेक्टिफाई कर दिया। अब यहाँ से दोस्तों जो सप्लाई उठा रहे हैं, यहाँ से जो हम सर्किट बना रहे हैं, इस सर्किट को दोस्तों हम क्या करेंगे, सीधे इसका फीडबैक, किसका फीडबैक दोस्तों, कब समझने की कोशिश करना दोस्तों, क्लियर कंसेप्ट रहेगा। दो सौ चालीस voltage मान लो यहाँ पे दिए। अगर इस voltage को हम क्या करेंगे दोस्तों, कम करते जाएंगे। यहाँ पे नॉर्मली मैं इसको 190 भी कर देता हूँ, फिर दोस्तों 190 से यहाँ पे मैं 150 voltage भी कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे voltage यहाँ पे वेरी करेंगे तो हमको ये माइक्रो कंट्रोलर आईसी है, ओके, यहाँ पे 13 नंबर पिन, अभी समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ये आईसी हमारा टोटल कितने पिन का है, 16 नंबर पिन का है। यहाँ से एक काउंट करेंगे, 8 यहाँ पे होगा, 9 और यहाँ पे 16। अब दोस्तों 13 नंबर पिन पे फीडबैक मिलेगा। किसका फीडबैक? एसी इनपुट वेरी का। अभी एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बता दिया कि 13 नंबर पिन पे जैसे मान लो 240 वोल्ट दे रहे हो, तो यहाँ पे 240 वोल्ट जैसे इनपुट करोगे तो यहाँ पे दोस्तों 3.6 या दोस्तों 7 के करीब में आएगा। क्लियर कंसेप्ट है? कब? जब आप यहाँ पे 240 वोल्ट इनपुट दोगे तब। अगर मान लो कि voltage को और बढ़ा रहे हो, 240 से मैं यहाँ पे 255 कर देता हूँ, तो दोस्तों ये voltage और बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा? 3 पॉइंट हो सकता है 8 चला जाए या दोस्तों 9 चला जाएगा। कंसेप्ट क्लियर दोस्तों हो गया। अगर मान लो कि आप voltage को कम कर देते हो, ठीक है, अगर voltage को कम करके सीधे 190 में लाते हो तो आपका यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, कम हो जाएगा। यहाँ पे सीधे आ जाएगा 2.8 voltage के करीब में हो जाएगा। ये आपको एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूँ। जैसे जैसे voltage कम होगा या दोस्तों जैसे जैसे voltage ज़्यादा होगा, जैसे इधर voltage ज़्यादा होगा तो यहाँ पे 13 नंबर पे voltage बढ़ते जाएंगे, यहाँ पे 13 नंबर पिन पे voltage बढ़ते जाएंगे। ओके क्लियर। जैसे जैसे voltage कम होगा, कौन सा voltage, एसी इनपुट जो इसको हम अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे 13 नंबर पे voltage दोस्तों कम होते जाएंगे। क्लियर। अब दोस्तों यहाँ पे क्या हो गया है कि आईसी के 13 नंबर पिन को यहाँ पे बोल दिया गया है, मेरे लैंग्वेज में आप समझने की कोशिश करना, यहाँ पे जो आदमी बैठा है इसको बोल दिया गया है कि अगर आपको 3.5 से ज़्यादा मिले तो आप हाथ खड़ा कर देना, बोलने बोलना कि मैं नहीं सक पाऊंगा, यानी सीधे क्या कर देना, आप E2 का दे देना एरर डिस्प्ले को कि मैं यहाँ पे नहीं सक रहा हूँ। कौन से पिन पे दोस्तों, 13 नंबर पिन पे। जैसे 3.5 से ज़्यादा voltage मिलेगा तो सीधे E2 का एरर कोड आएगा। Clear concept. अब हमको चेक करना है कि 13 नंबर पिन पे voltage कितना आ रहा है। अगर 13 नंबर पिन पे voltage 3.5 से ज़्यादा आ रहा है तो हम इसको कंट्रोल करेंगे, कम करेंगे। ओके, ये तो बेवकूफ़ आदमी है, 13 नंबर पिन इसको पता नहीं चलेगा, हम इधर से छेड़खानी कहीं से करके इसको हम कम voltage करेंगे, लेकिन हम यहाँ पे 240 ही अप्लाई करेंगे। ओके, हम यहाँ पे 240 ही अप्लाई करेंगे, यानी टोटल मिला के हम इसमें क्या करेंगे, गणित करेंगे, गणित का खेल करेंगे। वो कैसे, इसका प्रैक्टिकल के साथ आपको मैं बताने जा रहा हूँ। क्लियर। अब दोस्तों आप यहाँ पे फोकस करेंगे, जैसे 13 नंबर पिन पे voltage मैं चेक करूंगा, आपको मैंने क्या बताया था, 3.5 आएगा तो सही वर्किंग करेगा, अगर उससे ज़्यादा आएगा तो आपका इंडक्शन हाथ खड़ा कर देगा कि E2 यानी आप High Voltage दे रहे हो मेरे को, मैं नहीं सकूंगा चलने का। तो यहाँ पे देखो मैं 13 नंबर पिन ए वाला है, कनेक्टेड है इसे, तो देखो यहाँ पे कितना voltage आ रहा है, दिख सकता है 3.8 आ रहा है।
हम voltage को देखो यहाँ पे वेरी करता हूँ और voltage को यहाँ पे कम करता हूँ, तो देख सकते हैं voltage को जैसे कम करूँगा तो यहाँ पे मेरा voltage इनपुट हो जाएगा वन, यानी समझ लो 195, यानी 200 के करीब हो गया। अब 200 के करीब हो गया तो 13 नंबर पिन पे voltage वेरी हुआ ना, कितना हो गया दोस्तों, 2.9 हो गया। फिर से एक बार voltage को मैं वेरी कम करता हूँ, देख सकते हैं फिर से जैसे voltage को मैं किया कितना कर दिया, 180 वोल्ट के करीब कर दिया। पहले 2.9 था, फिर 2.6 हो गया। फिर से voltage को मैं कम करता हूँ, ओके। अब फिर voltage को मैंने कम किया, यहाँ पे कर दिया 150 voltage के करीब कर दिया। अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे 2 वोल्ट के करीब में आ रहा है। अब दोस्तों फिर से voltage को मैं कम करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे मैं सबसे कम कर दिया voltage को, कितना कर दिया, 140 वोल्ट कर दिया। यहाँ पे दोस्तों 1.2 आ रहा है, कितना आ रहा है दोस्तों, 1.2 आ रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे, 13 नंबर पिन पे 1.2 voltage आ रहा है। अब यहाँ पे 1.2 आएगा 13 नंबर पिन को, तो यहाँ पे भी 13 नंबर पिन क्या करेगा, काम करने के लिए रेडी है। लेकिन दोस्तों जैसे इसको 3.8 मिलेगा ये हाथ खड़ा कर देगा, ओके। अब फिर voltage मैं बढ़ाऊंगा, देखना voltage बढ़ते जाएगा। यहाँ पे voltage बढ़ाया जाए, यहाँ पे फिर से voltage बढ़ाया जाए, फिर यहाँ से voltage बढ़ाया जाए, मीटर पे आप फोकस करना सिर्फ, एक बार और voltage बढ़ाया जाए। यहाँ पे देख सकते हैं, एक बार और voltage बढ़ाया जाए, एक बार और voltage बढ़ा दिया, जो नॉर्मली हमारे पास, एक बार और voltage बढ़ाया जाए, बस मैंने और voltage बढ़ा दिया, कम कर देंगे voltage को, voltage बढ़ा दिया तो यहाँ पे दो सौ छियासठ कर दिया, तो यहाँ पे देख सकते हैं 4.1 आने लगा, voltage बढ़ गया यहाँ पे, क्लियर। अब voltage को एक बार कम किए जाए, मीडियम में रखें। अब मैंने voltage को जो परफेक्ट जितना हमारे पास इनपुट आ रहा है उतना ही मैंने रखा है, जो हमारे पास नॉर्मल है 245 इनपुट आ ही रहा है मेरे पास, ओके। यहाँ पे देख सकते हैं अभी यहाँ पे कितना आ रहा है दोस्तों, 3.8। हमको इसको करना है 2.5 कर दो, या दोस्तों 1.5 भी कर सकते हो, लेकिन 1.5 ज़्यादा कम हो जाएगा। इसको आपको करना है 2.5 से लेके 3 वोल्ट के करीब में इसको हमको रखना है, या दोस्तों 3.5 भी रख सकते हो, तो आपका Induction Cooktop काम करेगा। अब यहाँ पे हम समझेंगे, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, समझने की कोशिश करना। नॉर्मली ये 13 नंबर पिन हो गया, यहाँ पे ये 13 नंबर पिन हो गया, क्लियर। हमको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे 2.5 वोल्ट से लेके कितना करना है दोस्तों, 3.5 भी कर सकते हो। कोशिश करो कि हम इसको 3.3 तक ही सीमित रखेंगे, किसको, 13 नंबर पिन को। अब दोस्तों इसको हमको करना है। आप क्या करोगे, यहाँ पे रेजिस्टेंस के वैल्यू को बढ़ा के देखोगे कि यहाँ पे मान लो 270 के है मान लो, तो इसको क्या करोगे 330 के लगा दोगे। फिर दोस्तों 330 के लगा दोगे तो दोस्तों हो सकता है अगर और कम पड़ेगा, फिर इस रेजिस्टेंस को भी चेंज कर दो, यहाँ पे 270 को हटा के 330 के लगा दो, और यहाँ पे दोस्तों हो सकता है फिर यहाँ भी 330 के कर दो, तो यहाँ पे voltage ऑटोमेटिक क्या होगा, कम हो जाएगा। उसके बाद भी अगर नहीं समझ में आता है तो यहाँ पे देखना, ये वाला हमारा ट्रैक है, क्लियर, तेरह नंबर पिन पे जा रहा है। फिर दोस्तों ए वाला ट्रैक हमारा यहाँ पे बारह के, कितना बारह के, इलेवन ट्वेल्व यानी ट्वेल्व के रजिस्टेंस लगा हुआ है, कितना यहाँ पे। अब इस रजिस्टेंस को ट्वेल्व के लगा हुआ है। अब चाहोगे इस रजिस्टेंस को हम कम करने का, ये ग्राउंड से जो लगा हुआ है तो voltage जैसे मान लो इसको कम करोगे, यहाँ पे आप मान लो 4.7 के कर देते हो, तभी भी voltage यहाँ पे आपका वेरी हो जाएगा, यानी कम हो जाएगा। जैसे जैसे वो इस रेजिस्टेंस को वैल्यू कम करोगे तो यहाँ पे भी आपका voltage कम होते जाएगा। इस रेजिस्टेंस को वैल्यू को बढ़ाओगे तो यहाँ पे भी voltage आपका बढ़ते जाएगा, क्योंकि ग्राउंड जितना कम करोगे तो ज़्यादा voltage को ग्राउंड करेगा, तो यहाँ पे कम हो जाएगा। क्लियर, एक बार और समझाऊँ आपको। मैंने यहाँ पे लगा दिया, समझ लो नॉर्मल है, यहाँ पे मैं लगा देता हूँ एक रजिस्टेंस, ठीक है, यहाँ पे एक रजिस्टेंस लगा देता हूँ और इससे मैं क्या करता हूँ, ग्राउंड कर देता हूँ, और यहाँ रजिस्टेंस की वैल्यू है टेन के। क्लियर, अभी voltage यहाँ पे मान लो थ्री पॉइंट नाइन आ रहा है। क्लियर, अब इसको क्या करूँगा, रजिस्टेंस को वैल्यू को मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, समझ लो फोर पॉइंट सेवन के लगा देता हूँ, तो यहाँ पे जो थ्री पॉइंट नाइन के है यहाँ पे दोस्तों हो सकता है आपका थ्री वोल्ट बन जाएगा। यानी voltage को अगर डाउन करना है तो रजिस्टेंस को वैल्यू को भी डाउन करना पड़ेगा। अगर voltage को मान लो आपको डाउन नहीं करना है और बढ़ाना है तो रजिस्टेंस के वैल्यू को बढ़ाना पड़ेगा। अगर मान लो दोनों में से जो आपको आसान लगे, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ से जो दो सौ सत्तर के है ना, आप कुछ मत करो, यहाँ पे आप चार सौ सत्तर के लगा दो, आपका यहाँ पे इंडक्शन चालू हो जाएगा। ये मेरा दावा है नाइन्टी नाइन परसेंट। क्लियर, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे देखने की कोशिश करेंगे। ए एस एम डी में दो सौ सत्तर के लगा हुआ है, यहाँ पे मैं चार सौ सत्तर के लगाऊंगा। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत कोई क्वेश्चन करेगा, सर अगर मेरे पास एस एम डी पैकेज में रजिस्टेंस ना हो तो क्या करेंगे? तो आपको दोस्तों यहाँ पे कार्बन यानी बड़ा वाला रेजिस्टेंस यानी जो डीप में होता है वो वाला रेजिस्टेंस यहाँ पे लगा सकते हो। अभी तो अभी दोस्तों जितने एस एम डी में रेजिस्टेंस इंडक्शन में लगते हैं नाइन्टी नाइन परसेंट हमारे पास अवेलेबल है, मिल जाएगा आपको। इसका ऑर्डर कैसे करेंगे लास्ट में बता दूंगा। क्लियर, अब दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे कि मैंने यहाँ पे कितने का रेजिस्टेंस लगा दिया, दो सौ सत्तर को हटा के सीधे चार सौ सत्तर के लगा दिया, क्योंकि हमको voltage को ड्रॉप करना था। तो हम फिर से तेरह नंबर पे चेक करेंगे, तो आपको यहाँ पे मीटर में बता रहा हूँ, तो देख सकते हैं हमको voltage चाहिए था थ्री पॉइंट थ्री तक चाहिए था, लेकिन यहाँ पे थ्री पॉइंट वन आ रहा है। आपको मैंने क्या बताया था, टू पॉइंट से ले टू पॉइंट फाइव से लेकर थ्री पॉइंट फाइव कर सकते हो, लेकिन बेस्ट रिजल्ट के लिए, ओके, यानी बेस्ट रिस्पॉन्स के लिए आप इसको थ्री से लेकर थ्री पॉइंट थ्री कर सकते हो। तो यहाँ पे आपका इंडक्शन कुकटॉप सही हो जाएगा। अब दोस्तों एक मन में आपका क्वेश्चन आएगा कि सर क्या नॉर्मली हर इंडक्शन में ऐसा होता है क्या? नहीं, आजकल का इंडक्शन मान लो कि जितने सारे इंडक्शन आ रहे हैं एसएमडी पैकेज में, उसको एक voltage फिक्स कर दिया गया है। कैसा voltage फिक्स कर दिया गया है कि दो सौ पैंतीस से ज़्यादा आएगा तो आपका हाई वोल्ट का एरर कोड दिखाएगा।
या दोस्तों जैसे नॉर्मली आप बताना चाहता हूँ कि जितने सारे बजाज के, हेवल्स के, वी गार्ड के जो अपडेटेड मॉडल आ रहे हैं, अगर उसमें भी voltage अगर बढ़ जाएगा तो मेटल को सेंस नहीं करेगा। ओके, तो इसका भी मैं वीडियो बना दूंगा। अब दोस्तों इसमें एक और प्रॉब्लम आती है S M P S power supply की। अगर आपके पास IGBT ख़राब हो गया, उड़ गया, IGBT की लगाओगे तो आपका Induction Cooktop ऑन नहीं होगा। इसके लिए दोस्तों मेरे पास एक PCB आया है बहुत दूर से, वो इस सेम मॉडल का PCB है। इसका मैंने पहले ड्राइंग बना लेता हूँ SMPS का, कि आपको भी अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है एरिस प्लस में तो आप इसको आसानी से रिपेयर करोगे। तो हो सकता है दोस्तों कुछ दिन के बाद मैं इसका ड्राइंग बना लूँगा, ड्राइंग बनाने के बाद इसका मैं वीडियो बना दूंगा। क्लियर? तो दोस्तों आप अगर मान लो कि इंडक्शन के लगभग में जितने सारे स्पेयर पार्ट्स होते हैं, ओके, वो सभी मेरे पास अवेलेबल है। अगर उसको ख़रीदना चाहते हो, घर बैठे मंगाना चाहते हो, तो कुछ नहीं करना है, गूगल खोलो, Raj induction डॉट कॉम को सर्च करो, वहाँ से प्रोडक्ट नेम में जाओ या शॉप नेम में जाओ, जितने सारे प्रोडक्ट वहाँ पे देखते हो वहाँ पे प्राइस भी दिया गया है और कौन-कौन से प्रोडक्ट का नाम भी लिखा गया है, और वहाँ पे प्रोडक्ट के बीच में आईडी नंबर लिखा होगा। जैसे यहाँ पे IGBT में 876 है, वैसे दोस्तों SMD के रजिस्टेंस में 1003 है, 834 आईडी है। उसको नोट करो, कितना पीस चाहिए एक साइड में नोट कर लो, ऐसे आपको एग्जाम्पल के लिए। और दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp No है, आपको रिक्वेस्ट है दोस्तों सिर्फ आप व्हाट्सअप ही करना, कॉल ना करना, व्हाट्सअप कर दो, आपको 12 घंटे के अंदर में कोटेशन मिल जाएगा। बस इतना है दोस्तों, आपका प्रोडक्ट की जो वैल्यू होगी वो कम से कम 500 रुपया होगी। और दोस्तों प्रीपेड है, आपको पहले अमाउंट पे करना पड़ेगा, उसके बाद आपका सामान जाएगा। ओके दोस्तों, आज के वीडियो के लिए दिल से धन्यवाद। अगर दोस्तों आज को थोड़ा सा मेरा नॉइस जो है, आवाज़ जो है, थोड़ा तबीयत खराब होने की वजह से अगर क्लियर नहीं मिला होगा तो उसके लिए दिल से सॉरी मांगना चाहता हूँ, आप लोग से माफ़ी मांगना चाहता हूँ। इससे बेस्ट भी वीडियो दोस्तों आने वाला है, तो प्लीज़ दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें। थैंक्स फॉर दोस्तों वीडियो देखने के लिए।